हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल आयरवेद दबेस ओफ लाइफ मैं डॉक्टर अंजली आज आज आपको नीम के औशदीय गुडों के बारे में बताऊंगी लेकिन अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजे और बेल आइकोन प्रेस कर लीजे जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत बहुत सके नीम 4000 वर्ष इसे आवरवेद में चमतकारिक पेड के रूप में प्रयोग किया जा रहा है इसमें पाए जाने वाले बहुत सारे गुण शरीर की अनेक तरह की समस्याओं को दूर करते हैं इसके पेड का हर एक अंग बहुत ही उप्योगी और औशधी गुणों वाला होता है इसमें antifungal, antibacterial, धेर स्वारी qualities होती है जो germs को मिटाने में बहुत ही effective है आईए हम जानते हैं इसके 15 ऐसे गुण जिनका उप्योग आप अपने बिमारियों को दूर करने में कर सकते हैं पहला खून को साफ करने में इसके 2-4 कोमल पत्या अगर आप रोज सुबह खाते हैं तो यह हमारे शरीर में बस्तित खून के गंदे जिवानों को नस्ट करता है और खून की सफाई करता है दूसरा यह blood sugar label को control करता है सुबह खाली पेट इसकी चार पत्या रोज धोकर खाने से यह blood sugar label को कम करके मधुमेव को नियंत्रित करता है बुखार और malaria को दूर करता है इसकी पत्यों से या छाल से काढ़ा बनाकर दो बड़े चम्मच तीन से पांच दिन तक लगातार लेने से यह बुखार और malaria को जड़ से खत्म करता है यह काढ़ा कढ़वा होने के कारण आप इसमें दो चम्मच शहद मिलाकर ले सकते हैं पेट के लिए लाबदायक है असिडिटी, कबज, पेट दर्द, आदी समस्यों में बहुत ही फायदे मन्द है के लिए आप चार पत्ते रोज सुबे खाली पेट लीजे यूरिन इंफेक्शन को दूर करता है ये शरीर भी उपसित विशाले पदार्तों को बाहार निकालता है और यूरिन इंफेक्शन को दूर करता है कीडे के काटने पर उसके जहर को मिटाता है कीडे के काटने पर उस जगे पर अगर इसकी पत्तियों को पीस कर लेप किया जाए तो ये उस जहर को मिटा कर सूजन और दर्द को कम करता है जल जाने पर भी बहुत effective है किसी जगे पर अगर आप जल गए हैं तो नीम के पत्तों को पीस कर उस जगे पर लेप करने से ये घाओ को जल्दी ही ठीक करता है immunity को बढ़ाता है इसमें बहुत सारे germs को मारने की चमता होती है इस प्रकार ये हमारे शरीर की immunity को बढ़ाने का काम करता है त्वचा के लिए बहुत ही फायदे मंद है हमारे स्किन में पाई जाने वाले बहुत सी तकलीफों जैसे खुजली, एक्जिमा, मुहासे, फोडे फुनसी आदिकारों में इसके पत्तों का लेब करने पर ये बहुत ही फायदे मंद है ये मुहासों और फोडे फुनसी को दूर करके उनके दागों को भी मिटाता है बालों को बहुत ही सेहत मन बनाता है नीम के पत्तों का लेप करने से आपके बालों की और सर की बहुत स्याय दूर होती है जैसे कि रूसी, खुजली, दाने, बालों का रूखापन, उनका पतला होना, पलिस्ट्रॉल को भी कम करता है किड्नी स्टोन में भी बहुत एफेक्टिव है पत्री में नीम के 10 से 15 पत्तों को डाल कर एक लीटर पानी में 3 से 5 मिनट तक उबाल लीजे और इसे छान कर रख लीजे रोज सुबे एक कप पीने से ये किड्नी स्टोन को हटाने में बहुत ही फायदे मन्द है फंगल इंफेक्शन में चाहे इसकिन में हो या सर में हो नीम के पत्तों का लेप करने से ये फंगल इंफेक्शन को पूरी तरह ठीक करता है चेचक की बिमारी में नीम के पत्तों से नाय हुए पानी से नहाने से या घामों को धोने से दाने फैलते नहीं है और खुजली भी नहीं होती है और दानों के दाग भी नहीं पड़ते हैं नीम क्रमी नाशक होता है यदि आपके पेट में कीडे हैं तो एक चम्मश नीम का तेल रात में सोते समय तीन दिन तक पीने से कीडे निकल जाते हैं दातों के लिए इसकी दातून बहुत ही फायदे मंद है इसका निये मित इस्तेमाल आपके दातों को बहुत ही मजबूत बनाता है तो यदि के साथ ही मच्छरों को भगाने में भी नीम बहुत ही इफेक्टिव है नीम की सुखी पत्यों को उबर के कंडे में जलाकर धुआ करने से या नीम के तेल में कपूर पीसकर मिलाकर उसे जलाने से मच्चर भाग जाते हैं लेकिन नीम के सेवन के साथ हमें कुछ सावधानिया रखनी भी जरूरी है जैसे अगर आप नीम ले रहे हैं तो आपको पानी अधिक मात्रा में पीना चाहिए दूसरा इसके पत्तों का सेवन 11 दिन या 21 दिन तक लगातार करने के बाद आपको कुछ दिन का गैप कर देना चाहिए या फिर एक एक दिन छोड़ कर खाईए चोटे बच्चों को नीम नहीं खिलानी चाहिए और गर्भवती महिलाओं को भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए साथी सुबै खाली पेट नीम की पत्तियों को लेने से या उसका काढ़ा पीने से सबसे ज़्यादा देता है तो इस तरह आप भी नीम के फायदे उठाईए अगले वीडियो में नीम का तुचा पर चमतकारिक लाभ और कुछ ऐसे प्रयोग जिनसे आप अपनी तुचा की जुर्या मुहां से दाग धब्बे दूर कर सकते हैं और तुचा को सुन्दर बना सकते हैं तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक करिए और लोगों के भी जादा से जादा शेयर करिए जिससे वो भी इसके फायदे उठा सकें